दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Gmail Ka Password Change Kaise Karte Hain, how to change Gmail password. मैं आपको बिल्कुल आसान और न्यू तरीका बताऊंगा। अगर आपको अपना करंट पासवर्ड याद नहीं है तो वो कैसे देखते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा और एक मिनट के अंदर आपके जीमेल अकाउंट का पासवर्ड चेंज हो जाएगा। तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल में जीमेल ऐप को ओपन कर लेना है। इसके बाद ऊपर में आपकी जीमेल की प्रोफाइल आपको दिखाई देगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जो भी जीमेल अकाउंट का पासवर्ड आपको चेंज करना है उस अकाउंट को आपको यहां पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहां पर मैनेज your Google account पर क्लिक करना है। हो सकता है आपके जीमेल ऐप में यहां पर गूगल अकाउंट का ऑप्शन आ रहा हो तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहां पर दोस्तों आपको स्लाइड करना है और सिक्योरिटी में आ जाना है। सिक्योरिटी में आने के बाद दोस्तों यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है तो आपको यहां पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा पासवर्ड, और लास्ट टाइम आपने पासवर्ड कब चेंज किया था तो वो डेट भी आपको यहां पर पता चल जाएगी, तो आपको यहां पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर कुछ टाइम लोड होगा और आपके सामने एक न्यू पेज आ जाएगा। अब दोस्तों यहां पर हमारा जो जीमेल अकाउंट है वो दिखाई दे रहा है। अब यहां पर हमें पासवर्ड इंटर करना है, जो हमारा करंट पासवर्ड है वो यहां पर डालना है तो ही हमारा Gmail Ka Password Change होगा। तो अगर आपको जीमेल का जो पासवर्ड है वो याद है तो आप यहां पर इसे डाल दीजिए। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो कैसे जीमेल अकाउंट का पासवर्ड पता करते हैं, इस टॉपिक पर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में दे दूंगा। उस वीडियो को देखकर आप अपने जीमेल अकाउंट का जो करंट पासवर्ड है उसे पता कर सकते हैं। यहां पर आपको अपना करंट पासवर्ड डालना है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहां पर अपना न्यू पासवर्ड डाल देना है और इसके बाद आपको यहां पर वही पासवर्ड कंफर्म कर लेना है। तो मैं यहां पर अपना न्यू पासवर्ड डाल देता हूं। दोनों बॉक्स में न्यू पासवर्ड डालने के बाद आपको चेंज पासवर्ड पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों कुछ ही सेकंड में जो आपका पासवर्ड है वो चेंज हो जाएगा। यहां पर आपको गेट स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। इस तरह से दोस्तों आप बहुत ही आसानी से अपने जीमेल अकाउंट के पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो वीडियो को शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो।